तेज और आपका स्वागत है NK LifeScience चैनल पर। St Xavier College Ranchi Intermediate Entrance Exam 2022 का एग्जामिनेशन डेट जारी कर दिया गया है और आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। तो एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है, चलिए स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है, गूगल ओपन करना है और यहाँ पर लिखना है St Xavier College Ranchi. उसके बाद जैसे ही आप लिखेंगे यहाँ पर इसको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको नीचे चला जाना है और यहाँ पर मेन वेबसाइट पर नहीं जाना है, आपको इंटरमीडिएट सेक्शन वाला में जाना है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है इंटरमीडिएट सेक्शन, इसमें जाना है और उसके बाद इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको नीचे स्लाइड करते जाना है। क्या करना है, नीचे स्लाइड करते जाना है, नीचे स्लाइड करते जाना है और यहाँ पर फिर आपको मिलेगा, देखिए लिखा हुआ न्यू रजिस्ट्रेशन 2024 से 2024 तक, उस पर आपको करना है क्लिक। देखिए एक बार फिर बता रहा हूँ, इस पर आपको क्लिक करना है। आप इस पर क्लिक करेंगे, नया पेज खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप अपना एंट्रेंस एग्ज़ाम का शेड्यूल देख सकते हैं, सब कुछ डिटेल यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए लॉगिन करना पड़ेगा, लेकिन लॉगिन करने का यहाँ कहीं ऑप्शन नहीं दिया है, जो कि बहुत गलत तरीका है। आपको लॉगिन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पर देखिए तीन गो लाइन दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। इस तीन गो लाइन पर आपको क्लिक करना है। जब आप क्लिक करेंगे तब देखिए इस साइड में एक नया पेज खुलता है। इस पेज में यहाँ देखिए ऑलरेडी रजिस्टर लिखा होगा। क्या लिखा होगा, ऑलरेडी रजिस्टर। इस पर आपको करना है क्लिक। ऑलरेडी रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तब यहाँ पर आपको देखिए इंस्ट्रक्शन दिया गया होगा। क्या दिया गया है, यूजर आईडी जो है वो आपका रजिस्टर ईमेल आईडी है। जिस ईमेल आईडी से आपने फॉर्म भरा है वही ईमेल आईडी आपका यूजर आईडी है और जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वही आपका पासवर्ड है। अब रजिस्ट्रेशन नंबर कहाँ मिलेगा, जब आपने फॉर्म भरा था उसके बाद आपने एक फॉर्म को कंप्लीट करने के बाद एक पीडीएफ डाउनलोड किया होगा, उसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, ठीक है। या फिर आपको मैसेज के थ्रू आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला होगा फॉर्म भरने के टाइम में, तो वो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मोबाइल से मिल जाएगा, ईमेल आईडी आपको पता है, तो दोनों आपको यहाँ पर डिटेल आपको पता है। तो आपको यहाँ पर जो है लॉगिन करना है। आप यहाँ पर देखिए यूजर आईडी यहाँ पर आने की ईमेल आईडी डालना है, पासवर्ड में आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। यदि आप भूल जाते हैं तो फॉरगेट पासवर्ड करके आप यहाँ पर इसको पा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको लॉगिन बटन पर दबाना है। जैसे ही आप लॉगिन बटन पर दबाएंगे तो आपको हो सकता है कि एडमिट कार्ड नहीं दिखे, तो फिर से यहाँ पर इस तरह से थ्री लाइन वाला आएगा, उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर इस सेक्शन में आपको डाउनलोड एडमिट कार्ड का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करके आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। Thank you, signing off.